मंजू किन्नर लोगों को मिशाल पेश कर रही है गतवर्ष 22 अप्रेल को किन्नर मंजू ने धुंधाम से हिंदू रीती रिवाजों से तुलसी जी और सालिग्राम भगवान का विवाहा कराया था अब गंगोर पर्व आने वाला है जिसको लेकर आज किन्नर मंजू साथियों के साथ कनेश मंदिर पर तुलसी जी के ससुराल पहुंची और तुलसी जी सहित परिवार को कपड़े अभूशन मिठाई भेट की आज के दौर में जहां इंसान अपने रिस्तों को को चुका है अपनी पैचान धूल्डे के लिए रिस्तेदार भी अपने गूश्रे की तरफ देखते रहते हैं महीं पट्रूमर की एक किन्नर है मंजू देगी उन्होंने एक ऐसा कारे की आए जिसको भूरी-भूरी प्रसं इसतुट सा भोत्वरख की जा रही है जहां इनका को परिवार नहीं होता है ना कोरी ना राता होता है न रिस्ता होता है जी समाज से ये लोग करते है कि पैश्ते से और संदवा को हुष्ण तर om कि अपनी तुर्टी का विवा कर आए जो भूंदान से मनाए गया था कि अपने रिष्टा ना भूला है उन से परें प्यार से बान के रखे एक जज़ा बंदी रहती है रिष्टदार सवर्चे रहते वब भी खड़ गए तो कोई काम के लिए यह सनातन धर्म संस्कृति के अंदर बहुती अंकर्मिये पहल किये इनके द्वरा जहां आज आज आप सनातन धर्म संस्कृति पर लोगों को जानकर समझदान लोगों के लिए चांटा है कि इन्होंने तुलसी जैसे पॉजे ब्रक्ष बोद लिया अपनी पुत्री मानकर शाधी की और लगातार एक वरसे सारे तीज तोहरे मनाती आ रही है और आज यह गंगोर लेकर आएं जिस सब्सक्राइब जिन्दा कोई नहीं होता वो भी एक तरह से इस मिसाल को कायम किये है जिसकी भारी तारिश की जा रही है कच्छूमर से इकलेश प्रदान